सावन का महीना चल रहा है जहां पर लोग बहुत जादा पूजा पार्ट में लगे हुए हैं वहां पर कुछ लोग अजीब अजीब चीजे कर रहे हैं अपने घर पे एक सक्ष ने मंगाया जुमैटो से खाना और देलिवरी बॉय था मुस्लिम और मुस्लिम से खाना नहीं लेना है सावन का महीना चल रहा है तो ये बोलते हुए उसने ये जुमैटो को बोला और उसके बाद जुमैटो ने सिखाया उसको सबग तो चलीए जानते भी हैं कि ऐसे ऐसे काम किये जा रहे हैं कि आपको भी बहुत ज़्यादा गुसा आने वाला है अगर धर्म तो सब एक होते हैं क्यों ये सब चीजे हो रही है पता नहीं हमेशा ही आपको पता है हिंदू और मुस्लिम के बीच में लड़ाई जगड़ेश हमेशा चलते आ रहे ह है पर ऐसा भी नहीं है आगे ज़नेरेशन जा रही है पर फिर भी ऐसे-ऐसे केसिस आ जाते हैं हमारे सामने कि हमें भी सुनके हैरान है और गुस्सा आता है कि ये सब चीजे क्यों हो रही है आप जमैटो या किसी और ऐसी वेबसाइट से आप ओर तो करते होंगे खाना और उसे क्या लिना देना है कि अगर आपके ड्लीवरी बॉय कोई ऐसा आए या मुसलिम हो या कोई आप मुसलिम हो अगर कोई हिंदू आए तब ऐसी सब चीज़े हो जाएगी क्या तो यह सब चीज़े तब नहीं होगी ना तो एक पंडित के घर पे जिसका नाम है अमित शुकला अमित शुकला ने अपने घर से सावन के महीने में मतलब कि अभी सावन का महीना चल रहा है तो सावन के महीने में उसे जमेटो से एक खाने का ओडर किया और खाने के ओडर करने के बाद जब थोड़ी देर के बाद उसको पता चला कि उसका खाना पिक कर लिया गया है अगर आप अप्लीकेशन चलाते हैं तो आपको पता चले का धanti जब आपको खाना अद mortar करते हैं आपको गुश्यक्रीवरी वहां से पिक करते हैं पिक करने के बाद उसका घ्नाम आ एक गुश्यक्रे जाला कि स matar हैं दो कितने आसानी पर यहां तक लिखा कि मेरे सावन का महीना चल रहा है और मैं पंडित हूं और तो की एक मुसली मेरे खाना दिलीवरी करने के लिए आ रहा था और जब मैंने जुमैटू को यह चीज के बारे में बोला तब जुमैटू ने मुझे ब्लॉक कर दिया और मेरे कोई भी अंसर नहीं दिया है तो मैं क्या करूँ मैं अगर अगर अपना पैसा वापस मांगना चाता हू तो लोग मुझे पैसा भी वापस नहीं दे रहे हैं पर मुझे अभी पैसा वापस नहीं चाहिए मुझे न्याय चाहिए तो इस चीज को जब उसने सोचल मीडिया पे पोस्ट किया तब लोगों की तो भीडी ही लग गई मतलब कि लोग तो उल्टा ही उसके उपर चड़ ग इस तरीके से कोई करता है क्या और खाने पर और इसी के बदले जमैटो ने भी ट्वीट किया कि खाने का कोई धर्म नहीं होता चाहिए वो खाना किसी को भी जाए कोई भी डिलीवरी करें तो इस तरीके से जिस तरीके से उन्हों ने हमें बोला कि आप डिलीवरी बॉय बद कर दिया जब हमने बोला कि के पैसा वापस नहीं आएगा अगर आप और कैंसल करना चाहते हो तब आपको 237 रुपीज आपको कुछ लग जाएंगे उस पे तो यह चीज़ बोलते हुए इसलिए उनको बोला तब उन्होंने नहीं माना और वो लोग वो हमें धमकी देने लग तो इसलिए यह सब मामला सामने आया और सामने आने के बाद अभी वो जो पंडित है वो यह चीज़ बोल रहा कि मैं अभी वकील को लूँगा और जमैटो के उपर केस करूँगा और कानूनी कारवाई करूँगा जो चीज़ उन्होंने मेरे साथ की है सोशल मीडिया पे इस सक्ष को कड़ी कड़ी गालियां पड़ रही है और जहां पर इसको गालियां पड़ रही है वहीं पर लोग जमैटो को काफी जादा सराह रहे हैं और उनके साथ जा रहे हैं जिस तरीके से इसने मुस्लिम सक्ष के साथ किया मुस्लिम गलीवरी बॉय के साथ किया ये करना सह अगर आपको भी ऐसा लगता है कि भीदबाओ रखना अच्छा है या नहीं अच्छा या हमें आगे बढ़ना चाहिए इन सब चीजों को छोड़के कमेंट करके जरूर बताईए और इसी के साथ अगर आज की न्यूस जानके अच्छा लगा तो जाते जाते लाइक ठुकते हो जरूर जाए अगर अभी तक भी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ को साथ बल आइकन को भी दबा दीजिए जिसकी वज़ए से आप और हम साथ में जुड़े रहें और आप तक हम नहीं नी पहुंचा पाए इसी के साथ मैं लेती जाज़त बबाई टेक के नमशकार अगर यह खबर आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स पो वाचिंग एचजे नियूज